नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ सुमित शर्मा। अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्माण लगभग पूरा हो चुका है और आज से 18 दिन बाद मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा भी होनी है। लेकिन जैसे जैसे प्राण प्रतिष्ठा की तारीख नजदीक आ रही है, सियासत भी तेज होती जा रही है। कार्यक्रम को लेकर शुरू हुई सियासत bjp के विरोध से होते हुए अब भगवान राम के विरोध तक पहुंच चुकी है। मंदिर विरोध की सियासत में कोई भी विरोधी दल पीछे रहने को तैयार नहीं और हर कोई एक दूसरे से आगे निकलने की होड़ में है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि शरद गुट के NCP नेता jitendra awhad ने हद ही पार कर दी। भगवान राम को मांसाहारी बता दिया इन्होंने। देखिए कैसा बयान, क्या कुछ कहा था नेता जितेंद्र ने, आपको सुनाते हैं, सुनिए।
तो क्षत्रिय का खाना ही मांसाहारी होता है। राम क्षत्रिय था तो क्षत्रिय का खाना ही मांसाहारी होता है।
तो देखिए, भगवान राम को ये मांसाहारी बता रहे हैं शरद गुट के नेता हैं ये NCP के jitendra awhad. हद ही पार कर दी इन्होंने। विरोध में इतने अंधे हो चुके हैं कई नेता कि कुछ भी बोल रहे हैं, कुछ भी जो मन में आया बोल दिया। भगवान राम को मांसाहारी बता दिया। jitendra awhad के बयान पर बवाल मच गया है। bjp नेता राम कदम ने उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है और अब jitendra awhad भी बयान पर सफाई दे रहे हैं, माफी मांग रहे हैं, माफी भी मांग ली है। सुनाते हैं आपको। और सवाल यही उठ रहा है, आखिरकार राम नाम से खिलवाड़ क्यों? बार बार ऐसे बयान भगवान राम पर क्यों आ रहे हैं? सनातन पर बार बार हमला क्यों किया जा रहा है विपक्ष की तरफ से? विपक्ष के ही कुछ नेता ऐसे हैं जो लगातार सनातन पर हमला कर रहे हैं, भगवान राम पर हमला कर रहे हैं और फिर बयान के बाद माफी मांग लेते हैं।
रखता हूं, रेफरेंसेस के साथ रखता हूं। अगर मैं वाल्मीकि रामायण का रेफरेंस रखता हूं तो इसका मतलब आप समझिए कि मैं अभ्यास करके आया था। पर फिर भी लोक भावनाओं का आदर करना सार्वजनिक जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होता है। लोगों को दुखाना नहीं, ये हमको sharad pawar साहब ने सिखाया है। सत्य कितना भी कड़वा हो, वो कड़वा जहर आप खुद पी लीजिए, लेकिन लोगों को मत दुखाओ, ये साहब ने मुझे कहा है। इसलिए मैंने लोगों की, लोगों के प्रति जो खेद व्यक्त कर रहा हूं, और क्या। आप।
तो जितेंद्र ने, jitendra awhad ने मीडिया के सामने ये कहा कि सत्य जितना भी कड़वा हो, लेकिन मैं लोगों की भावनाओं का आदर करते हुए माफी मांगता हूं। देखिए, एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी भी, ये भी कह रहे हैं, माफी भी मांग रहे हैं और कह रहे हैं सत्य कड़वा होता है। ये क्या बात हुई? भगवान राम के विरोध में आप कुछ भी बोल देंगे, माफी मांग लेंगे, क्या काम हो जाएगा? क्या माफी से काम चल जाता है यहां पर? भगवान राम करोड़ों सनातनियों की आस्था के केंद्र हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम, जिनकी पूजा होती है घरों में, अपना आदर्श मानते हैं लोग इन्हें। आप उनके बारे में अगर ऐसी बात कहेंगे तो क्या माफी से काम चल जाएगा? और सबसे बड़ा सवाल यही उठता है कि राम नाम से खिलवाड़ आखिर क्यों भाई? सनातन को इतना सॉफ्ट टारगेट क्यों बनाया जा रहा है? बार बार सनातन पर हमले क्यों करता है विपक्ष और बाद में माफी मांग लेता है विपक्ष के नेता? क्या माफी मांगने से काम चल जाएगा? तो इसी पर, इसी महत्वपूर्ण संवेदनशील विषय पर चर्चा आज हम करने वाले हैं। हमारे साथ कांग्रेस नेता सत्यप्रकाश सिंह जी जुड़ गए हैं। सत्यप्रकाश जी, स्वागत है आपका। और हमारे साथ स्वामी शैलेशानंद गिरी जी, महामंडलेश्वर जूना अखाड़ा। महाराज जी, बहुत स्वागत है आपका News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh पर। सबसे पहले एक एक रिएक्शन लेना चाहूंगा मैं आप दोनों का, उसके बाद चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले सत्यप्रकाश जी, क्या कुछ कहेंगे आप ऐसे बयानों पर?
जी, जो बयान उन्होंने दिया है, देखिए ऐसे बयान से बचना चाहिए, ऐसे बयान देना नहीं चाहिए, क्योंकि राम जी सबके हैं, राम हर किसी के, हर कण कण में, हर, हर किसी के रोम रोम में, ये बयान से बचना चाहिए।
जी। हम्म।
जन भावना की जो उसके बारे में सोचना चाहिए, जन भावना के सम्मान रखना चाहिए। तो ये, ये उनका बयान हो सकता है, मगर मैं तो यही बोलूंगा व्यक्तिगत तौर पे भी, और मैं पार्टी की तरफ से बोलूंगा कि ऐसे बयान से बचना चाहिए, देना नहीं चाहिए। जन भावना की बात है, राम सबके, सबके कण कण में राम है, हमारे भी है, सबके राम है। तो देखिए एक चीज मैं बोलूंगा कि हम जो है राम के प्रति आस्था की जो बात आती है, हमारी आस्था के एक विषय है, हम तो वोट की राजनीति नहीं करते।
हम्म।
कांग्रेस पार्टी की मैं बात करूं, आपने हमारे पांच साल कार्यकाल देखा होगा, राम पथ वन गमन हमने बनाया, कौशल्या माता मंदिर का जीर्णोद्धार हमने किया, तो हमारे लिए आस्था का विषय वर्ग है ये। हम चुनाव के लिए या वोट की राजनीति नहीं करते। भाजपा का भले हो सकता है, जैसे जमीन में जो, जो घपलेबाजी की बात कर ली जाए, आर एस माफ कीजिए, वीएचपी ने खुद ने इनके ऊपर आरोप लगाया था कि चंदे की बंदरबाट की गई। यहाँ हमारे रायपुर मंदिर हसौद में इनके कई लोगों के ऊपर एफआईआर है चंदे की बंदरबाट की लेकर। तो ऐसी चीजें वो कर सकते हैं, हमारे लिए आस्था का विषय है, चाहे राजीव गांधी जी से लेके आज भूपेश बघेल जी तक के आप देख सकते हैं। तो ये मैं बोलूंगा कि बचना चाहिए, राम सबके सबके कण कण में है।
लौटूंगा मैं आपके पास। स्वामी जी क्या कुछ स्वामी जी क्या कुछ कहना चाहेंगे आप ऐसे बयानों पर? और खास तौर से हम लगातार देख रहे हैं कि सनातन पर हमले हो रहे हैं। कई ऐसे नेता हैं जो सनातन को सॉफ्ट टारगेट मान रहे हैं, सनातन पर हमले कर रहे हैं, भगवान राम के नाम से खिलवाड़ हो रहा है, भगवान राम के नाम पर कुछ भी बोले जा रहे हैं और माफी मांग लेते हैं। स्वामी जी।
जी देखिए, ये बात तो सत्य है, किंतु एक स्पष्ट बात रखिए, यदि राम है, राम का स्पंदन है, तो कहीं ना कहीं रावण का स्पंदन भी बाकी है, जो कि इस प्रकार के लोगों में स्पंदित होता रहता है, प्रदर्शित होता रहता है। मारीच वाली जो विचारधारा है, वो विचारधारा आज भी राष्ट्र के अंदर कुछ लोगों के मुख से निकल आती है, ये दुर्भाग्यशाली है। देखिएगा, भाव प्रहार जो होता है ना, वो ज्यादा घातक होता है किसी भी भौतिक प्रहार के। यानी किसी को शारीरिक चोट पहुंचा देना उससे ज्यादा खतरनाक होता है उसके विचारधारा के ऊपर चोट पहुंचाना, उसे आहत करना। तो इस प्रकार के लोगों को निश्चय ही कानून के द्वारा दंडित किया जाना चाहिए। हम देखिए सनातनी संत हैं, किंतु कभी आप ये नहीं सुनेंगे कि हमने किसी अन्य धर्म के साथ में भी इसे वाणी का प्रयोग किया हो।
हम्म।
तो ये इस देश के अंदर चल क्या रहा है? आवरण क्यों अपनाते हैं? आचरण अपनाइए ना। आप जिस भी धर्म के हैं या जिस भी विचारधारा के हैं, उसके अंदर अच्छी बातें भी हैं। आप अपने अंदर यदि उस विचारधारा को रखना चाहते हैं तो अच्छी बातों को प्रदर्शित करिए। आप किसी को नीचा दिखाने के लिए स्वयं को उठा उठा तो पा नहीं रहे, नहीं सनातन के लिए आप कुछ विशेष कुछ कर पा रहे हैं, तो आपको तो चाहिए कि सनातन के लिए कुछ करें, इस प्रकार के धर्म स्थापना के लिए कुछ करें, तो एक सकारात्मक प्रतिद्वंदिता प्रतियोगिता होगी, जो प्रतिद्वंदिता नहीं रहेगी।
हम्म।
तो कोई से भी राजनीतिक दल है, उनको ये चाहिए कि वे आचरण को अपनाएं, आवरण को न अपनाएं और आवरण के ऊपर प्रक्षोभ प्रहार कदापि न करें। ये दंडनीय है और ये इसे सनातन व्यवस्था के अंदर दंड विधान के अंदर लिया गया है।
हम्म।
गुरु निंदा, ईश निंदा, ये कानून है। तो ये कानून के तहत इनके ऊपर धाराएं दर्ज होनी चाहिए, इन्हें गिरफ्तार किया जाना चाहिए।
हम्म।
किस प्रकार की वाणी का उन्होंने उपयोग किस तरह किया।
बिल्कुल, एक महत्वपूर्ण बात आपने कही है स्वामी जी कि कानून के तहत इन इन पर कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसे नेताओं पर कार्रवाई होनी चाहिए जो आस्था से खिलवाड़ करते हैं। और निश्चित तौर पर आस्था से खिलवाड़ है ये। भगवान राम करोड़ों सनातनियों की आस्था के केंद्र हैं, पूजे जाते हैं वो। जयंत वर्मा जी इतिहासकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जयंत वर्मा जी, बहुत स्वागत करता हूं आपका भी News18 पर। जो jitendra awhad जी है ना, जयंत वर्मा जी कह रहे हैं कि भगवान राम क्षत्रिय थे, शिकार करते थे, मांस खाते थे, मांसाहारी थे। और वो ये भी कह रहे हैं कि रामचरितमानस का तथ्य देकर मैं बात करता हूं, बिना तथ्यों के मैं बात नहीं करता। अब आप जरा बताइए इनको या दर्शकों को कि क्या रामायण में कहीं ऐसा लिखा है कि भगवान राम मांस खाते थे?
जी नहीं, कहीं ये रामायण में ना लिखा है, ना वाल्मीकि रामायण में और ना किसी में लिखा है कि भगवान राम ने कभी भी मांस मांसाहार किया है। शिकार करते थे ये बात ठीक है, शिकार करने हर शिकारी मांसाहारी होता है ये नहीं है।
हम्म।
और दूसरी बात यह है कि भगवान राम का जो हम लोगों के मन में आस्था है वो ये है कि उन्होंने जो जो राक्षस हैं, जो जो मानवता के खिलाफ जो काम करते हैं, उनका संहार किया था और वो मर्यादा पुरुषोत्तम थे। तो हमको उस बात पे ये सारी इर्रेलेवेंट बात है और ये वो लोग ऐसी बातें करते हैं जो कि जो कि भगवान राम का जो जिस लिए हमारी आस्था है वो उसको उस पे से लोगों का फेथ खत्म करना चाहते हैं। मुझे लगता है कि ये अशोभनीय है और अमान्य भी है और ये सारी बातें लाना नहीं चाहिए। ऐसे तो फिर कल के दिन ये बोलेंगे कि जितने भी यूरोप के लोग हैं जो ओलंपिक जीतते हैं हम उनको नहीं मानेंगे क्योंकि सब मांसाहारी हैं। अरे यूरोप में सब मांस खाते हैं, अमेरिका में सब जगह मांस खाते हैं, तो मांसाहार और शाकाहार ये सारी बातें मुझे लगता है कि भगवान राम के संदर्भ में इस बात को उठाना ही ये मूर्खता की बात है।
बेहद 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 मूर्खतापूर्ण जी।
और खासकर ये जब जब
हाँ जी, जी कहिए।
जी तो तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो अभी 22 तारीख को श्री राम जी जन्मभूमि में वहाँ जहाँ रामलला की स्थापना होना है और तो उस पूरे वातावरण, उस पूरे जो होने वाला है एक ऐतिहासिक मतलब कार्य होने वाला है, तो उसकी ग्रेविटी को, उसकी गंभीरता को कम करने के लिए इस प्रकार की बातें की जा रही है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण बात आपने कही है कि उसकी गंभीरता को कम करने की कोशिश कहीं ना कहीं विपक्ष के नेता कर रहे हैं। आ, मैं आपके पास आ रहा हूं सत्यप्रकाश सिंह जी, आ, क्या कहना चाहेंगे आप? जैसे जैसे प्राण प्रतिष्ठा की तारीख मतलब 22 तारीख नजदीक आ रही है, वैसे वैसे विपक्ष के तमाम नेता ऐसे उल जलूल बयान देते जा रहे हैं। क्या विपक्ष को पच नहीं रहा कि bjp सरकार में एक ऐतिहासिक काम होने जा रहा है? सत्यप्रकाश जी।
देखिए सुमित जी, सबसे पहले तो बाईस तारीख की जो अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा है, बहुत हर्ष का विषय है, खुशी का विषय है।
जी।
बाईस तारीख को अयोध्या में राम जी बैठेंगे, प्राण प्राण प्रतिष्ठा है।
हम्म। हम्म।
देखिए सुप्रीम कोर्ट में मामला था, कोर्ट ने आदेश दिया, उसमें निर्मोही अखाड़ा वो दोनों शामिल थे, जिसकी वजह से उसका फैसला आता है, तो उसके फैसले के बाद इस चीजें चलती है, कार्यक्रम हो रहा है, आगे प्राण प्रतिष्ठा है। तो मैं तो बोलूंगा, बार बार बोलूंगा, हमारी पार्टी देखिए, विपक्ष की बात करें, हमारी पार्टी कांग्रेस पार्टी की मैं बात करूं तो आस्था के विषय में ना, जन भावना के विषय हमारा नाम, हमारे वोट की राजनीति वाला राम नहीं है।
हम्म। हम्म।
ऐसा मैंने राम पथ वन गमन हो, कौशल्या माता मंदिर हो, राजीव गांधी जी ने पहले ताला खुलवाया, वही इंदिरा गांधी जो इतनी बड़ी नेता थी हमारी कांग्रेस पार्टी की, प्रधानमंत्री बनी, उनको तो दुर्गा का अवतार बना अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से।
तो सत्यप्रकाश जी, आपको लगता है कि क्या वोट की राजनीति bjp करती है क्या? भगवान राम के नाम पर वोट की राजनीति bjp करती है क्या?
मैं तो बोल ही रहा हूँ, देखिए देखिए वोट की राजनीति, वोट की राजनीति तो bjp करती है। आप उठा दिए। इन्हीं के बीएसपी के इनके ऊपर आरोप लगाया था कि इन्होंने चंदा चंदे बंदर बाट की। अभी भी मैं जैसे बात उदाहरण बता, मंदिर असों इनका एफआईआर अभी भी दर्ज है।
ठीक। हम्म।
जमीन में कैसे घोटाला हुआ है, उसी राम मंदिर जहाँ राम मंदिर बन रहा है उसी जमीन के घोटाले के वहाँ के महापौर और उसके भतीजे सब सबके सामने है, तो वोट राजनीति वही करते हैं।
चलिए मैं लौटता हूं सत्यप्रकाश जी, आपके पास लौटूंगा, दोबारा लौटूंगा आपके पास, दोबारा लौटूंगा मैं सत्यप्रकाश जी, दोबारा लौटता हूं।
हम हमारे लिए आस्था का विषय है वो।
तौकीर रजा खान जी bjp प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ गए हैं। खान साहब बहुत स्वागत है आपका। खान साहब, अल्लामा इकबाल ने राम को इमाम हिंद बताया है, ऐसा धार्मिक सौहार्द आज के समय में क्यों नहीं है आखिरकार?
देखिए, धार्मिक सौहार्द तो बिल्कुल चालू कर दिया माननीय मोदी जी के नेतृत्व में। पहले तो इन लोग बोलते भी थे कि आ, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे, बताते थे, लेकिन आज जब बनने लगा मंदिर तो देखिए ये आ, किस प्रकार से बयानबाजी शुरू कर दिए।
जी।
कारण इनके क्या है, खून में है, इनके डीएनए में ही खराबी है। इन्होंने हमेशा राम के अस्तित्व को नकारा, खुलेआम नकारा, लिखित में नकारा, नकारा, राम सेतु को नकारा।
हम्म।
तो ये क्या बात करेंगे, किस मुंह से बात करेंगे? इसलिए ये इनको समझ में नहीं आ रहा। खासतौर पर हमारे रा, राष्ट्र के प्रधानमंत्री जब वहां पर जा रहे हैं उसके उद्घाटन समारोह में, तो ये इस टाइप से बात करते हैं, अरे भाई आपको भी जाना चाहिए, राम सबके हैं और पूरे देश के राम है, पूरे विश्व के राम है, आपको जाना चाहिए, इस बात को समझना चाहिए, मैं भी जाऊंगा वहां पर। तो ये सब बयानबाजी देख के, उल जलूल बयान देख के, ये कम्युनिस्ट विचारधारा के साथ साथ अपने को इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है।
हम्म।
इनको ऐसा बयान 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 को अपने को इनको लगाम लगाना पड़ेगा। इनके पूरे जो इंडिया अलायंस है इनको बोलना पड़ेगा कि इस टाइप से बयानबाजी अच्छी बात नहीं है।
हम्म।
और जनता इसीलिए सबक सिखाती बैठी है, जनता ने इनको सबक सिखा दिया, चार सौ चालीस में आ गए, फिर भी नहीं सुधरने को तैयार है।
हम्म।
आइए, कोई दिक्कत नहीं, फिर से लोकसभा चुनाव में आपको बताएगी जनता कि आपने हमारे जो है आराध्य को किस प्रकार से अपमानित करते हुए नजर आ रहे हैं। हर जगह कोई ना कोई बयान दे देते हैं, किस पर किसी प्रकार से रुकावट करने की कोशिश करते हैं। आज इतना बड़ा वृहद मंदिर बना है, उसका उद्घाटन होने जा रहा है, आपको स्वागत करना चाहिए। एक तरफ बोलते हैं हम स्वागत कर रहे हैं, सत्कार कर रहे हैं, और दूसरी प्रकार इस प्रकार से बयानबाजी और अवरोध करने की कोशिश करते हैं। ये क्या पेश करना चाहते हैं, किस प्रकार की मिसाल, मिसाल पेश करना, करना चाहते हैं?
हम्म।
इनको जवाब देना पड़ेगा और बताना पड़ेगा ये जा रहे हैं कि नहीं जा रहे, ये भी इनको बताना पड़ेगा। ये सिर्फ बयानबाजी करना छोड़ दें।
बिल्कुल सत्यप्रकाश जी बताएंगे कि वो जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं और कांग्रेस के नेता जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं। मैं लौटूंगा। स्वामी जी आपके पास आ रहा हूं। स्वामी जी, जैसे कि जो jitendra awhad जी कह रहे हैं कि मैं तथ्यों के आधार पर बात करता हूं, रामचरितमानस के तथ्यों को उन्होंने रख दिया। अब कहां लिखा है भाई साहब कि रामायण में भगवान राम ने मांस खाया, मांस खाते थे? क्या कोई गलत रामायण पढ़ रहे हैं वो? इनको रामायण भेजनी चाहिए क्या हमको, अच्छी जो अभी जो चलती प्रचलित है जो?
जी बिल्कुल, देखिए अभी तो धर्म ग्रंथ, धर्म प्रतीक, धर्म के जितने स्थल हैं उनके साथ में जोरदार व्यापार, व्यभिचार, यहाँ तक कि दुराचार तक के प्रयास हो रहे हैं। तो ये तो बड़ा विचित्र है। अभी फिलहाल में रजा साहब यहाँ बैठे हैं, मेरे पास में एक अंधभक्त आया, उसने आकर के कहा कि कुरान
अतिशय युक्ति ये है कि भगवान राम के खिलाफ आप ऐसे बयान दे रहे हो और तथ्य का हवाला देते हैं रावण का, मतलब हद ही हो गई।
कुछ तो भी वही बात मैं बोल रहा हूँ।
हम्म
किसी ने मुझे एक बड़ा विचित्र सी बात बोली कि एक आयत के अंदर राम का उल्लेख है, मतलब कहाँ पर उल्लेख है बताइए। तो बोलते हैं हयु कईमु बिरहमती का अस्तगीसु या जुल जलाल वल इकराम, मतलब उसका तर्जुमा समझा, उसका मीनिंग समझिए आप।
हम्म
इन लोगों को सिर्फ शब्द का जो उद्घोष है वो समझ में बैठता है। इनको यह नहीं मालूम है कि यदि माँ कालका ने यदि रक्त बीजासुर जो था उसको भक्षण किया तो उस भक्षण का प्रतीकात्मक अभिव्यक्ति क्या है, उसकी अंतरिक्षीय व्यवस्था क्या है, उसकी आध्यात्मिक व्यवस्था क्या है। ये सिर्फ और सिर्फ तोड़ मरोड़ करके अपने स्वार्थानुरूप धर्म ग्रंथों तक को भी खिलवाड़ कर रहे हैं।
हम्म।
ये बेहद ज्यादा शर्मनाक है। इन्हें इतना समझ में नहीं आता कि हर विषय का एक विशेषज्ञ होता है, हर विषय का एक ज्ञाता होता है। कुछ भी बोलने से पहले, कुछ भी करने से पहले उनसे सलाह ले ले, ताकि इस प्रकार का समाज के अंदर दुराचार प्रस्तुत ना हो सके, समाज के अंदर इस प्रकार की कोई अस्थिरता पैदा करने वाला वक्तव्य ना हो। और दूसरी बात एक और चीज है जी, देखिए एक बात बताइए, मैं सत्यप्रकाश जी की बात से सहमत हूँ, मैं रजा साहब की बात से भी सहमत हूँ।
हम्म।
दिक्कत ये नहीं है, दिक्कत ये है कि स्वार्थानुरूप अपने दलगत के हिसाब से अपनी बौद्धिकता को अपनी आध्यात्मिकता के साथ में समझौता करना राजनीतिज्ञों ने चालू कर दिया। नेहरू जी ने माना कि उन्होंने नमाज को निर्विरोध रूप से विधि बिना किसी स्वार्थ के रुकवाया था उसी जगह पर, राजीव जी ने वहां का ताला खुलवाया था उसी जगह पर, तत्पश्चात कार सेवा की गई उसी जगह पर, तो मंदिर बन रहा है उसी जगह पर, और अब जमीन भी आवंटित हो गई अन्य पक्ष को भी।
हम्म।
तो ये विवाद के विषय बचे नहीं है। यदि आपको कुछ अपने पक्ष के लिए कुछ अच्छा प्रस्तुत करना है तो कोई सकारात्मक उदाहरण प्रस्तुत करना होगा।
हम्म।
सकारात्मक प्रतियोगिता के बाद ही सकारात्मक सकारात्मक जीत हासिल होती है, अन्यथा आप हमेशा हारते रहेंगे, हमेशा इसी प्रकार के विवादों में उलझ करके आम जनता के मनमानस से, जनमानस से आप दूर होते चले जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो इनको समझना चाहिए।
सही बात, बिल्कुल ठीक बात। सत्यप्रकाश जी मैं आपके पास लौट रहा हूं, सत्यप्रकाश जी मैं आपके पास लौट रहा हूं। सवाल अब यह खड़ा होता है कि ऐसे राजनेताओं के साथ आपकी पार्टी खड़ी है, महागठबंधन में ऐसे नेताओं के साथ आपकी पार्टी खड़ी है, बात तो तब हो, आपकी पार्टी की तारीफ तो तब हो कि भगवान राम सनातन के खिलाफ बयान देने वाले नेताओं से पार्टी कहे कि हम ऐसी पार्टी से गठबंधन नहीं करेंगे।
जी।
भाई साहब सत्यप्रकाश जी।
सुमित जी देखिए, कोई अगर एक व्यक्ति व्यक्ति विशेष अगर कोई ऐसी टिप्पणी करता है जो जन भावना के खिलाफ होता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि पूरी पार्टी खराब हो जाती है। इनकी नुपुर शर्मा जी ने क्या बयान दिया था जिसकी वजह से दिल्ली में क्या कुछ हुआ सबके सामने।
हम्म।
अनुराग जी जो अभी केंद्रीय मंत्री, उन्होंने क्या बयान दिया जिसकी वजह से हुआ वो सबके सामने। कपिल मिश्रा जी क्या बयान दिया, तो इसका मतलब कि पूरी भाजपा खराब है। मैं खुद व्यक्तिगत तौर पर विपक्षी ना होने के नाते मैं बोलूंगा कि ऐसा नहीं है कि सभी विपक्षी के भाजपा के सभी नेता खराब है या उन, उनकी भी सोच वही है जो नुपुर शर्मा की सोच है, तो मैं ये नहीं बोलूंगा।
हम्म। अच्छा सत्यप्रकाश जी, सत्यप्रकाश जी, महागठबंधन की जब बैठक होती है, महागठबंधन की जब बैठक होती है तो क्या इस बारे में बातचीत नहीं होती कि भाई साहब सनातन के बारे में कुछ बयान नहीं देना हमें, ऐसे बयान नहीं देना हमें, ऐसे बयान से बचना है?
देखिए अभी जो गठबंधन हुआ है वो सिर्फ वो लोकतांत्रिक बचाने के लिए किया गया है। जी देखिए जो बैठक हो रही है, देखो सुमित जी, जो बैठक हो रही है वो रणनीति बन रही है।
क्या पार्टी पार्टी इस बारे में बातचीत नहीं करती, इतने संवेदनशील विषयों पर बातचीत नहीं करती पार्टी?
सुमित जी वही मैं बोल रहा हूँ, सुमित जी, सुमित जी, जो बैठक होती है लोकसभा चुनाव को देखते हो रही है। देखिए, यही मैं बोलना चाह रहा हूँ, भाजपा का काम क्या है? ये अगर बयान आया है उसके बाद बयान को आप जान भी तूल देंगे। आप महंगाई पे बात कीजिए ना, आप बेरोजगारी पे बात कीजिए ना, आप पंद्रह लाख पे बात कीजिए ना, काला धन पे बात कीजिए ना, जीएसटी क्या और नोटबंदी का उस पर बात कीजिए ना, उस पर बात नहीं करेंगे। जब मुद्दे की बात आएगी ये इधर उधर की बयानबाजी की बात करेंगे कि इन्होंने ये बयान दिया था, इनके गठबंधन के नेता ने ये बयान दिया था।
हम्म
मैं इनको चैलेंज करता हूँ, अगर इनसे पाकिस्तान, धर्म, जाति इसके अलावा बात करने बोल दीजिए, डिबेट करने बोल दीजिए आधे घंटा, ये नहीं कर पाएंगे क्योंकि इनको जवाब नहीं देना।
तो सत्यप्रकाश जी, विपक्ष के नेता भी तो वही करते हैं ना, फिर विपक्ष के नेता भी तो वही करते हैं ना फिर।
आज जनता इसका जवाब वो मांग रही है। नहीं, हम तो हम तो इनसे महंगाई की बात करना चाह रहे हैं ना कि महंगाई की बात कीजिए। आपने बोला था सौ दिन महंगाई कम हो, आप उस पर बात कीजिए। दो हजार बाईस दुगनी की बात कीजिए। आपने दो हजार बाईस तक पूरे देश में हर की गरीब के ऊपर छत छत की बात कीजिए, उस पर बात कीजिए ना, इधर की बात क्यों करते हैं?
ठीक है, ठीक है रजा खान साहब, खान साहब ठीक है, लौटूंगा खान साहब। खा, जी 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 तौकीर, तौकीर रजा खान जी जी खान साहब कहिए।
देखिए ऐसा है, ये बात को मुद्दों को जो भटकाने की कोशिश कर रहे हैं, बयान ये देते हैं, इनके इनका इंडिया अलायंस के लोग देते हैं, और किसी जब बयान गलत बयानबाजी करते हैं तो आप व्यक्तिगत पे आ जाते हैं।
हम्म
अच्छा जरा ये बताइए, कर्नाटक के सीएम का जो लड़का है, उनके सुपुत्र है, उन्होंने किस प्रकार से सनातन धर्म के बारे में अपमान किया था और किस प्रकार से बोला था, क्या कार्रवाई करी आपकी पार्टी ने, जरा बता दीजिए। आप तो अपमानित करते हुए पूरे सनातन समाज को अपमानित करते हुए और उल्टा सीधा उल जुलूल बयान देते हुए नजर आते हैं, लेकिन कभी आप आपने उसको सम्मानित करने की कोशिश नहीं किया, उसको आ, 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 उसको कि सस्पेंड करने की कोशिश नहीं करी। अरे कहीं ना कहीं आपको भी शर्म आना चाहिए, आप भी सनातनी हो। अरे आपके मुखिया असल में सनातनी है, उनका धर्म ही नहीं है, जिसका धर्म नहीं है वो धर्म की बात कर रहा है। अरे भाई साहब, गांधी परिवार आज ये स्थिति हो गई है, वो किस धर्म के समझ में नहीं आता, उनको खुद धर्म का नहीं मालूम, और यहां पर बात करते हैं कि धर्म की बात करने लगते हैं।
हम्म
इनको समझना पड़ेगा, इनकी पार्टी को भी समझना पड़ेगा। इसी कारण से यह स्थिति हुई कि राम सेतु के अस्तित्व पे नकार नकारने के लिए उन्होंने वहां पर हलफनामा दाखिल कर दिया, राम के अस्तित्व को नकारने के लिए उन्होंने हलफनामा दाखिल कर दिया।
अरे निर्मला सीतारमण जितेंद्र दीक्षित ने क्या बयान दिया अभी राज्यसभा में, आप उस पर बात क्यों नहीं करते हो?
अभी आपने देखा होगा छत्तीसगढ़ सरकार थी, अभी छत्तीसगढ़ सरकार में माता कौशल्या का जो मामला था उसके साथ साथ कितना बड़ा घोटाला किया आपने देखा होगा।
आप निर्मला सीतारमण की बात की बात कीजिए, जितेंद्र दीक्षित की बात कीजिए, उन्होंने क्या किया, आप बात वही कर रहे हैं।
अभी इसके राम वत वत गमन में जो है पदगमन में इन्होंने कितना बड़ा घोटाला किया ये भी अभी जाहिर है। साथ ही साथ अभी माता दंतेश्वरी जो कॉरिडोर बन रहा था उसमें भी इन्होंने घोटाला कर दिया। कहीं तो बख्शो भाई, अरे भगवान तक को आप छोड़ने को तैयार नहीं होते, कहां से सनातनी अपने आप को मानते हैं, जरा ये बता दीजिए। मैं तो इनके सनातनी पे धर्म पे क्वेश्चन टैग लगाता हूं, क्वेश्चन लगाता हूं। अरे भाई आप पहले अपने आप को सुधार लो, आप सुरों के साथ हो या असुरों के साथ हो पहले समझ लीजिए। ये असुर टाइप का बयान जो आप दे रहे हैं ये आपको समझना पड़ेगा, इसका परिणाम आपको भुगतना पड़ेगा, पूरी पार्टी को भुगतना पड़ेगा, आपके पूरे इंडिया अलायंस को भुगतना पड़ेगा।
हम्म ठीक है, लौटता हूं खान साहब, लौटूंगा खान साहब, मैं आपके पास लौटूंगा।
ये गलत बयानबाजी इस टाइम से नहीं होना चाहिए, आपको स्वागत करना चाहिए और इसका बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए सब चीजों में।
जयंत वर्मा जी, एक चीज आपसे समझना चाहूंगा। जयंत वर, मैं लौटूंगा खान साहब, ठीक है खान साहब मैं लौटता हूं, खान साहब मैं लौटूंगा। जयंत वर्मा जी, एक चीज आपसे समझना चाहूंगा, हम इतिहास की बात करें तो कई आक्रांताओं ने सनातन पर काफी हमले किए, उनके धार्मिक स्थलों को तोड़ा, कई बार वार हुए, और अभी आज की डेट की हम बात करें तो लगातार सनातन पर हमले होते हैं, भगवान राम पर हमले होते हैं, हिंदू धर्म पर हमले होते हैं।
जी जी।
तो क्या आपको लगता है कि इतिहास में भी और आज के समय में भी सनातन एक सॉफ्ट टारगेट है लोगों के लिए?
<laughs> देखिए, एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो सनातन धर्म है ये इतना प्रबल है कि इतने आक्रांता आए, इतना इन्होंने अत्याचार किया, पर आज भी वो जिंदा है और वो उसके टॉलरेंस के चलते जिंदा है। बाकी किसी धर्म में टॉलरेंस है ही नहीं है और टॉलरेंस नहीं होने के कारण वो अपने आप खत्म हो जाते हैं। जैसे इस्लाम में टॉलरेंस नहीं है तो उसके कारण यह है कि आप कभी इस्लाम धर्म में या मोहम्मद पैगंबर के बारे में कभी ऐसी बात कहने की हिम्मत भी नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये तो सॉफ्ट टारगेट बनाया जा रहा है। ये ये हिंदू धर्म की बड़ी महानता है, सनातन धर्म की महानता है कि हमने सबको एसिमुलेट करने की बात कही है और ये इसकी इस महानता को मतलब नज़रअंदाज करके आप केवल एक मुस्लिम वोट या जो जो सनातन विरोधी हैं उनके वोटों को ध्यान में रख के इस प्रकार की अनाप शनाप बातें करते हैं, तो मुझे लगता है कि ये सब इररिलेवेंट है।
हम्म।
और ये बात तो सब जगह जा, जग जाहिर है कि वहाँ बाबर ने मंदिर को, राम मंदिर को तोड़ा, उधर पे मथुरा में उन्होंने यही किया, एकदम जहाँ राम श्री कृष्ण जन्मभूमि है उसी से लग के मस्जिद बना दी।
हम्म।
तो ये तो बल्कि हिंदुस्तान में यदि मुस्लिम लोगों को रहना है तो उनको सबसे पहले ये समझना चाहिए कि 1400 साल पहले वो इस्लामिक नहीं थे, तो वो हिंदू ही रहे होंगे।
हम्म। ठीक, बिल्कुल बिल्कुल महत्वपूर्ण बात आपने कही, महत्वपूर्ण बात कही है।
तो तो वो जो धर्म जो इस प्रकार का है उनको स्वेच्छा से उनको उनको स्वेच्छा
सनातन शाश्वत है, मतलब जो कभी खत्म नहीं होगा, जो कभी खत्म नहीं हो सकता।
हाँ
स्वामी जी, आखिरी कमेंट आपका।
जी हाँ।
स्वामी जी।
देखिए, जिसका आदि हो ना अंत हो वही तो सनातन है।
जी।
वो सनातन के साथ में एक विशेष षड्यंत्र चल रहा है जिसे हम वैश्विक एजेंडा के तहत मान सकते हैं, चाहे दक्षिण भारत हो चाहे विदेशों से कई जगहों पे आने वाले घुसपैठी हो।
हम्म।
तो एक सनातन के प्रति षड्यंत्र किस प्रकार से हुआ, आप ध्यान रखिएगा कि जब जब आपके धर्म ग्रंथों के साथ में, जैसे तक्षशिला का विध्वंस हुआ, शारदा पीठ का विध्वंस हुआ, जब जब आपके बौद्धिक स्थलों के ऊपर आक्रमण होता है या बौद्धिक विचारधारा के अंदर इस प्रकार का प्रदूषण आता है, तो मान लीजिए कि कोई षड्यंत्र आपके यहाँ पर आ चुका, तो हमारे देश में तो लगातार आता रहा है।
हम्म।
आप देखेंगे पूर्व काल से लेकर के सिकंदर से लेकर के।
निश्चित तौर पर बेहद संवेदनशील मुद्दा है, बेहद संवेदनशील बयान है उनका, और सवाल यही खड़ा होगा बार बार कि आखिर बार बार सनातन पे हमले कब तक होंगे, बार बार भगवान राम से खिलवाड़ आखिर कब तक होगा। बहुत धन्यवाद आप सभी के जुड़ने के लिए, चर्चा में शामिल होने के लिए आप सभी का बहुत शुक्रिया। हमारे खास कार्यक्रम में इतना ही, नमस्कार।